नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Real Tutorial चैनल पे। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक रियल प्रॉब्लम का रियल सॉल्यूशन। तो रिसेंटली हमारे एक स्टूडेंट ने हमसे एक क्वेरी पूछी थी, क्या हम Video से कुछ इमेजेस एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं? तो आप बोलोगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर प्रिंट स्क्रीन का यूज कर लीजिए। लेकिन यहाँ पे एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि हमें Video से एक या दो इमेजेस नहीं लेने, हमें यहाँ पे ढेर सारे इमेजेस लेने हैं। अब जितना बड़ा हमारे पास Video होगा उतने सारे हमें इमेजेस चाहिए। तो बेसिकली क्वेरी क्या थी हमारे स्टूडेंट की कि उनके सिस्टर की उनके पास शादी की Video पड़ी। अब ये जो Video है ये चार पांच Video है और ये एक से दो तीन घंटे के वीडियोस हैं। तो इनमें से उनको कुछ रैंडम इमेजेस निकालने, अभी ढेर सारे इमेजेस उनको निकालने, तो लगभग पचास सौ डेढ़ सौ कुछ ऐसे इमेजेस निकालने हैं। तो इसके लिए अगर प्रिंट स्क्रीन यूज करोगे या स्क्रीनशॉट लोगे तो काफी गधा मजदूरी और काफी मैनुअल वर्क हो जाएगा। लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्मार्ट वर्क करेंगे और यहाँ पे हम एक ट्रिक का यूज करेंगे। और वो ट्रिक ये होगी कि हम Video से ऑटोमेटिक ढेर सारे इमेजेस को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो आज के इस Video में हम इसी ट्रिक को सीखने वाले हैं जिसमें हम Video से ढेर सारे इमेजेस को ऑटोमेटिक एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो कैसे करना है, चलिए देखते हैं स्क्रीन पे।
तो चलिए देखते हैं कैसे आप किसी Video से ढेर सारे इमेजेस को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, यहाँ पे मेरे पास एक Video है, लगभग जंगल का Video है जहाँ पे दो शेरनियाँ जंगल में घूम रही हैं और पीछे आपको एक छोटा सा हिरन दिख रहा होगा। तो अब मुझे क्या करना है, इसमें से ढेर सारे इमेजेस एक्सट्रैक्ट करने हैं। अब वो कैसे करेंगे चलिए मैं बता देता हूँ। तो ऐसे सिनेरियो में हम यूज़ करेंगे VLC media player का। VLC media player ये बिल्कुल free है, आप इसको free में यूज़ कर सकते हो। जी हाँ, तो आप इसको free में डाउनलोड कर सकते हो। आप चाहे गूगल पर जाके सर्च करिए या फिर आप माइक्रोसॉफ्ट के स्टोर से भी जाके इसको डाउनलोड वगैरह कर सकते हो और उसको इंस्टॉल कर लीजिए। तो जब एक बार VLC media player आपके सिस्टम में आ जाएगा तो आगे अब हमें करना क्या है, हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारा Video है उसको VLC player में ओपन कर लेंगे। तो मैंने क्या किया था, मेरे फोल्डर में गया, मेरे Video पर राइट क्लिक किया और यहाँ पे जाके मैंने ओपन विथ VLC player किया था और मैंने ऑलरेडी इसको बाय डिफ़ॉल्ट सेट करके रखा हुआ है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ कि जो Video होते हैं ये बेसिकली ढेर सारे इमेजेस के ही कॉम्बिनेशन होते हैं, जिनको हम Video की भाषा में फ्रेम्स कहते हैं। आपने अक्सर Video के बारे में सुना होगा कि ये Video 25 एफ एस है या फिर थर्टी एफ एस है या फिर सिक्सटी एफ एस है। तो बेसिकली यहाँ पे एफ एस क्या होता है, फ्रेम पर सेकेंड। ये बेसिकली बताता है Video के एक सेकेंड के अंदर कितने फ्रेम्स हैं। तो अगर कोई Video सिक्सटी एफ एस है यानी सिक्सटी फ्रेम पर सेकेंड है तो उस Video के पर सेकेंड में सिक्सटी फ्रेम्स होंगे। अगर उसी की जगह अगर थर्टी एफ एस है यानी थर्टी फ्रेम पर सेकेंड है तो उस Video के एक सेकेंड में थर्टी फ्रेम्स होंगे। अब यहाँ पे एक सेकंड में जितने फ्रेम ज़्यादा होंगे उतनी ही Video की क्वालिटी हाई होगी। तो अगर आपके पास कोई Video है जिसमें सिक्सटी एफ एस है तो हाई क्वालिटी की वीडियोस होगी, और जैसे थर्टी है वो भी हाई होगी लेकिन उतना नहीं होगी जितना सिक्सटी वाली है। तो उसी तरीके से अगर कोई ट्वेंटी फाइव है, कोई थर्टी है, कोई सिक्सटी है, तो जो भी क्वालिटी होगी Video की वो डिपेंड करता है उसके अंदर फ्रेम पर सेकंड कितना है। अब यहाँ पे मैं फ्रेम इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्योंकि हम जो ये ट्रिक यूज़ करेंगे इमेजेस को एक्सट्रैक्ट करने के लिए Video से, हम इसी फ्रेम के जरिए करेंगे। तो यहाँ पे जब मैं फ्रेम की बात करूँगा तो यहाँ पे मैं एक पर्टिकुलर इमेज की बात कर रहा हूँ उस Video के अंदर। अब किसी Video का फ्रेम पर सेकंड आपको जानना है तो आप क्या करिए, उस Video के प्रॉपर्टी में जाइए। जैसे यहाँ पे मेरे फोल्डर में Video, आपको इस पर राइट क्लिक करना है।
इसकी प्रॉपर्टी पे जाइए, शो मोर ऑप्शन, और यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी देखने मिलेगा। इस प्रॉपर्टी पे क्लिक कीजिए और इसके बाद आपको ना डिटेल्स में जाना है। आप डिटेल्स में जाऊँगा ना, यहाँ पे आपको Video के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, जैसे Video की लेंथ कितनी है, Video की विड्थ कितनी है, Video की हाइट कितनी है, डेटा रेट क्या है, टोटल बाई रेट क्या है। और यहाँ पे आपको देखिए फ्रेम रेट, फ्रेम रेट दिख रहा है आपको यहाँ पे 25 फ्रेम्स सेकेंड, यानी ये जो मेरा Video है ये 25 फ्रेम पर सेकेंड का Video है। तो इस Video के हर एक सेकेंड के अंदर 20 फ्रेम्स है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे ट्रिक की तरफ। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपने Video ओपन कर लिया, अब आपको करना है कि आपको जाना है टूल्स में। टूल्स में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रेफरेंस पे जाना है, प्रेफरेंसेस पे। तो यहाँ पे आप कंट्रोल पी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि इनकी शॉर्टकट की है। ओके, इस पर क्लिक करिए। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन देखने मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे जाना है और लेफ्ट हैंड साइड के पास जाना है, जहाँ पे आपको प्राइवेसी नेटवर्क इंटरेक्शन के नीचे शो सेटिंग का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, एक सिंपल एक ऑल। तो आपको क्या करना है, जो ऑल है उस पर टिक करना है। अब ऑल पे टिक करने के बाद में यहाँ पे आपके सामने ढेर सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे एडवांस सेटिंग के। अब इसके अंदर आपको जाना है वीडियोज़ में। वीडियोज़ पे गए आप, उसके बाद फिल्टर्स पे क्लिक करना है और फिल्टर्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, जो एरो दिख रहा है इसको एक्सपांड कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद ना ये एरो एक्सपांड हो जाएगा, उसके जो हिडन ऑप्शन है वो आपके सामने एक्सप्लोर हो जाएंगे। अब यहाँ पे आपको धीरे धीरे नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे ढूंढना है सीन फिल्टर। यहाँ पे सीन फिल्टर पे आप क्लिक करिए, आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर आपको हेडिंग देखने मिलेगी सीन Video फिल्टर और उसके नीचे आपको ऑप्शन देखने मिलेगा send your video to picture files. तो ये बेसिकली यहाँ से क्या होगा, ये आपके Video के फ्रेम को इमेज में कन्वर्ट करेगा और आपके बताए हुए फोल्डर पर ले जाके इसको सेव कर देगा। अब सबसे पहला है इमेज फॉर्मेट। तो आप यहाँ पे जेपीजी भी टाइप कर सकते हो या फिर यहाँ पे पीएनजी भी टाइप कर सकते हो। अगर आप फर्स्ट टाइम इसको ओपन करोगे तो आपके केस में बाय डिफॉल्ट यहाँ पे जेपीजी होगा। मेरे केस में यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है क्योंकि मैंने पहले ही इसका यूज़ किया है और वहाँ पे जो फॉर्मेट था उसको मैंने चेंज कर दिया था। तो आप इसको जेपीजी में कन्वर्ट कर सकते हो। अब उसके बाद आता है इमेज विड्थ और इमेज हाइट। अब यहाँ पे जो इमेज विड्थ और हाइट है आप उसको माइनस वन ही रहने दीजिए। अब माइनस वन से होगा क्या, जो भी आपके Video की विड्थ और हाइट है उसी के अकॉर्डिंग ये क्या करेगा, आपके इमेज को सेव करेगा। या फिर आप मैनुअली कोई साइज में चेंजेस करना चाहते हो तो आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो आप यहाँ जैसे लिख सकते हो 1920 या फिर 1080, इस तरीके से आप लिख सकते हो। या फिर मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा माइनस वन ही रहने दीजिए, जो Video का साइज़ है उसी साइज़ में इमेजेस को सेव होने दीजिए। अब अगला जो ऑप्शन है वो है file prefix. File prefix basically क्या करेगा, जो भी आपके इमेजेस सेव होंगे उसको किस नेम से सेव करना है वो आपको यहाँ पे बताना है। अब जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इमेज, अब जैसे पहला इमेज सेव करेगा तो इमेज 1 2 3 इस तरीके से वो सीक्वेंस में सेव करता चला जाएगा। अब अगला जो ऑप्शन है वो है डायरेक्टरी पाथ प्रीफिक्स। आपको जो इमेजेस है वो कौन से लोकेशन पे सेव करने हैं वो आपको बताना है। तो मैं क्या करूँगा, तो मैंने जहाँ पे Video को रखा है मैं वहीं पे इमेजेस को सेव करूँगा। मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ ये जो आपको पाथ दिख रहा है यहाँ पे आपको कॉपी कर लेना है इसको, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ये जो डायरेक्टरी पाथ है यहाँ पे आके मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, मैंने डायरेक्टरी पाथ सेट कर दिया। अब अगला जो पॉइंट है वो है रिकॉर्डिंग रेशियो का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मैंने अभी जो थोड़ी देर पहले आपको एक्सप्लेन किया 25 पर सेकंड Video या फिर 30 फ्रेम पर सेकंड Video या फिर 60 फ्रेम पर सेकंड Video, वो यहाँ पे काम आने वाले हैं। अब वो काम यहाँ पे क्या आएगा चलिए मैं बता देता हूँ। अब यहाँ पे मैंने एंटर करके रखा हुआ 10। अब ये यहाँ पे क्या करेगा, हर फ्रेम में दसवां जो इमेज होगा उसको कैप्चर करेगा। तो मान लीजिए मेरे पास कोई Video है जो 30 सेकंड पर सेकंड है, तो मतलब एक सेकंड के अंदर उसके 30 इमेजेस है और मैंने यहाँ पे 10 टाइप किया, तो क्या करेगा, हर 10 फ्रेम के बाद एक इमेज कैप्चर करेगा। तो यानी वो 30 फ्रेम पर सेकंड में मुझे 3 Video ला के देगा। और उसी तरह से अगर मेरा Video 60 फ्रेम पर सेकंड है तो वहाँ पे मुझे पर सेकंड में 6 Video ला के देगा। अब मेरे केस में जो मेरा Video हुआ है 25 पर सेकंड, तो ये क्या करेगा, मुझे 2 इमेजेस ला के देगा, हर 10वें फ्रेम का इमेज वो मुझे ला के देगा। ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान से एक बार देख लीजिए। अगर मैं यहाँ पे 1 लिख दूंगा तो ये क्या करेगा, हर एक फ्रेम को कैप्चर करेगा, फ्रेम यूज हुए हैं वो सबको कैप्चर करेगा। अगर आपको हर फ्रेम कैप्चर करना है तो आप वहाँ पर 1 लिखिए और नहीं तो 10 लिख दीजिए। तो बाय डिफॉल्ट मैं 10 ही यूज़ करता हूँ क्योंकि ये प्रॉपर लगता है मुझे। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, सीन Video फिल्टर में जो भी मुझे रिक्वायर इनपुट थे वो मैंने एंटर कर दिया। अब इसको आपको क्या करना है, सेव करना है। ये सेव कर दिया आपने। अब इसके बाद हमें एक और स्टेप फॉलो करना है। तो अभी तो हमने क्या किया, सीन Video फिल्टर के अंदर जो भी इनपुट थे उसको डाल के सेव किया है। अब उसको हमें एक्टिवेट करना है, उसको ऑन करना है। अब वो ऑन कैसे होगा, आपको क्या करना है, वापस जाना है टूल्स में, वापस प्रेफरेंस में जाना है आपको, यहाँ पे वापस आ जाना है हमें ऑल पे। ऑल पे आने के बाद क्या करना है, फिर वही हमें जाना है वीडियोज़ में। अब हमें क्या करना है, फिल्टर पे क्लिक करना है। अब फिल्टर पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड में आपको ढेर सारे टूल्स का ऑप्शन आ जाएंगे और यहीं पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन, थोड़ा ये राइट हैंड साइड स्क्रॉल कीजिए और यहीं पे आपको ऑप्शन मिलेगा सीन Video फिल्टर। तो आपको क्या करना है, इसको टिक करके इसको ऑन कर देना है और अब आप इसको सेव करिए। सेव हो गया। आप इस Video को क्या करिए, आप क्लोज कर दीजिए, इसको क्लोज कर दिए। तो अब हमने यहाँ पे पूरी सेटिंग को सेव कर दिया। अब हमें क्या करना है, वापस VLC में उस Video को प्ले करना है जिसके अंदर से आपको इमेजेस एक्सट्रैक्ट करना है। जैसे ही हम किसी भी Video को प्ले करेंगे, VLC प्लेयर क्या करेगा, उस Video से हमें इमेजेस ला के देगा। तो चलिए ट्राई करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसको प्ले कर लेता हूँ। ओके, ये प्ले हो गया। अब ये प्ले हो रहा है, आप देख सकते हो नीचे हर दस, हर दस फ्रेम के बाद ना वो थोड़ा ऐसा रुक रुक के चल रहा है। हर दसवें फ्रेम के बाद क्या कर रहा है, वो एक इमेज कैप्चर कर रहा है। तो इसको पहले काम कर लेने देते हैं, उसके बाद हम देखेंगे क्या इसने हमारा काम सही ढंग से किया है।
तो यहाँ पे Video मेरा ख़त्म हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको मिनिमाइज़ करता हूँ। तो यही हमारा वो फोल्डर है जहाँ पे हमने डायरेक्टरी पाथ में सेट किया था। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार। एंड तो दोस्तों जैसे मैंने रिफ्रेश किया, देखा आपने यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हुआ एक मैजिक। तो मैजिक ये हुआ कि यहाँ पे VLC player ने हमें ढेर सारे इमेजेस ला के दे दिए हैं हमारे Video के अंदर से। जी हाँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ढेर सारे इमेजेस देखने को मिल रहे हैं। इनको मैं ओपन कर लेता हूँ एक बार। तो जैसे कि मैंने VLC player के अंदर रिकॉर्डिंग रेशियो सेट किया था 10 को, तो उसने आफ्टर एवरी टेंथ फ्रेम मेरे लिए एक इमेज कैप्चर करके दिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उसने एक एक इमेजेस को यहाँ पे कैप्चर कितने सही ढंग से किया है। अगर आप इसको स्पीड में आगे जाओगे तो ऐसा लगेगा आपको सच में वीडियोस चल रहे हैं। तो यहाँ पे इसने क्या किया, जो साइज़ मेरे Video की थी उसी साइज़ के अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे इमेज को कैप्चर करके दे दिया है। अब मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि जो सेटिंग हमने VLC player में की थी ये अभी भी ऑन है। तो जो सीन Video फिल्टर की सेटिंग थी वो अभी भी ऑन है। तो आप कोई भी दूसरा Video अगर प्ले करोगे ये टाइम पे तो वो क्या करेगा, उसके भी टेंथ फ्रेम के बाद हमें इमेजेस ला के देना चालू कर देगा। तो चलिए मैं इसको एग्जाम्पल के थ्रू दिखा देता हूँ। तो मेरे पास एक और Video यहाँ पे, इसको मैं प्ले करता हूँ। ये प्ले हो रहा है, इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ और इसको प्ले हो जाने देते हैं। ये भी ज़्यादा बड़ा Video नहीं है, ये कुछ टेन या फिफ्टीन सेकेंड का ही Video है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, दो लोग आउटिंग करने गए और वहाँ पे वो बैठ के चाय पी रहे हैं। सो इनको चाय पी लेने देते हैं। तो यहाँ पे Video ख़त्म हो गया। मैं इसको क्या करता हूँ, मिनिमाइज़ कर देता हूँ। अब मिनिमाइज़ करने के बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। ओके, यहाँ पे तो अभी मुझे इमेजेस दिख नहीं रहे, लेकिन यहाँ पे जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, दिख रहा है रिफ्रेश का बटन, अभी देखिए क्या होता है यहाँ पे। टन टन, जादू हो गया दोस्तों, देख रहे हो यहाँ पे। अब मैं इसको बड़ा करूँगा तो आप देख रहे हैं सेम इमेजेस यहाँ पे आपको मिलेंगे जो आपने Video में अभी देखे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, VLC वही काम कर रहा है कि उसको मैंने एक कमांड दे के रखा हुआ है कि मुझे हर एक दसवें फ्रेम को इमेजेस में कन्वर्ट करके चाहिए। तो आप भी अगर आपके Video से ढेर सारे इमेजेस को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हो तो आप इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं एक बात आपको और बता देता हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़रूरी है, वो ये है कि अभी भी हमारे VLC player में सेटिंग ऑन है सीन Video फिल्टर की। तो ये क्या करेगा, जब भी आप कोई Video वगैरह प्ले करोगे तो ये बार बार वहाँ से इमेजेस को कैप्चर करना चालू कर देगा। तो जब भी आपका काम खत्म हो जाए, यानी आपने जो टास्क दिया था VLC player को उसने कंप्लीट कर दिया, उसने Video से इमेजेस को एक्सट्रैक्ट कर लिए, अब आप जाके उसको बंद कर दीजिए। अदरवाइज आप कभी भी कोई भी Video प्ले करोगे वो उसका इमेजेस को कैप्चर करते रहेगा। तो वापस जाइए VLC player में, टूल्स में जाइए, प्रेफरेंसेस में जाइए और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में नीचे की तरफ आपको ऑल पे क्लिक करना है। देन आपको वीडियोस को सर्च करना है, नीचे वीडियोस में जाइए, देन फिल्टर पे क्लिक करिए और यहाँ पे जो सीन Video फिल्टर है इसको आप अनटिक कर दीजिए और सेव कर दीजिए। That's it, now you are good to go. तो आप कोई भी Video प्ले करोगे VLC प्लेयर में तो वहाँ पे अब वो इमेजेस को कैप्चर नहीं करेगा। आपको फिर से Video कैप्चर करवाना है तो जाइए सेटिंग में, प्रेफरेंसेस में जाइए, ऑल में जाइए, नीचे वीडियोस में आके फिल्टर में आइए और उसको टिक करके ओके कर दीजिए। फिर वो क्या करेगा, आपके लिए Video से इमेजेस को कैप्चर करना चालू कर देगा।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का Video? Video पसंद आया तो लाइक जरूर करिए और कोई फीडबैक या सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में आप हमें लिख सकते हैं। अगर आपका नया नया आगमन हुआ हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाइए और वो जो घंटा है उसको भी बजा दीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले Video के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।